Hello friends, welcome to my channel. मैं प्रीति और आज मैं आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है Winter recipe बथुए की दाल। सर्दियों के मौसम में ग्रीन बथुए की दाल बहुत ही पौष्टिक होती है और उसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन के रेडी हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा पौष्टिक होती है। तो इसको आप विंटर में ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है बथुआ। ये देखिए फ्रेश फ्रेश बथुआ और इसकी जो मोटी मोटी डंडियाँ हैं उसको हटा दिया है हमने और अच्छे से साफ़ कर लिया है और तीन बार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। काटेंगे बारीक बारीक, इसको हम चॉप करेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने बथुए को अच्छे से काट लिया है और तकरीबन ये हाफ के जी बथुआ है। और बथुए की दाल बनाने के लिए हमने ली है दाल, एक कप दाल है ये उड़द की दाल। और दाल को भी हम दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लेंगे और फिर बनाएंगे इसकी दाल। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दाल को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो सबसे पहले डालेंगे हम दाल, उसके बाद डालेंगे हम बाथू। एक कप दाल ली थी हमने, तो उस हिसाब से मैं तीन कप पानी डालूंगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो बाद में फिर पानी डाल सकते हैं अगर दाल गाढ़ी हुई। उसके बाद मैं डालूंगी वन एंड हाफ स्पून नमक और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसके अलावा हम उसमें कुछ ऐड नहीं करेंगे, ना हल्दी ना मसाला, कुछ नहीं जाएगा इसमें। और ऐसे ही कुकर का ढक्कन लगा देंगे और दो सीटी आने के बाद पाँच मिनट धीमी आंच पे पकाएंगे। अब गैस ऑन कर देंगे और कुकर को गैस पे रख देंगे। तो फ्रेंड्स कुकर में दो सीटी आ गई है और दो सीटी आने के बाद इसको गैस स्लो कर देंगे फाइव मिनट तक। कुकर की स्टीम निकल चुकी है। अब हम चेक कर लेते हैं कि दाल हमारी गल गई है कि नहीं। और ये देखिए दाल अच्छे से गल गई है, पर मुझे थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी।
ज़्यादा नहीं, बस आधा कप पानी इसमें ऐड करूँगी और उसके बाद इसको पकाना नहीं है, बस एक हल्का सा बॉयल आने के बाद मैं गैस ऑफ कर दूँगी। तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। और तड़के के लिए मैंने लिया है दो चम्मच देसी घी, छः से सात लहसुन की कलियाँ और लहसुन की कली को हमने बारीक चॉप कर लिया है, तीन हरी मिर्च इसको बारीक चॉप कर लिया है क्योंकि इसमें और कोई मसाला नहीं पड़ेगा इसलिए हम हरी मिर्च डालेंगे। और आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है हींग, तो इसको मत भूलिएगा। मैं एक से दो पिंच इसमें डालूँगी हींग। और चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस पे रखेंगे एक छोटा सा पैन और इसे गर्म होने देंगे और इसमें डालेंगे दो चम्मच देसी घी। आप चाहे तो सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, पर इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो घी को थोड़ा मेल्ट होने दें। और फ्रेंड्स, इधर हमारी दाल बॉयल हो गई है, अब हम गैस ऑफ कर देंगे। और घी गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे सबसे पहले हींग और साथ में डाल देंगे लहसुन और हरी मिर्च और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड, बहुत जल्दी ये गोल्डन ब्राउन हो गया है। और उसके बाद बस इसी तरह से गरम-गरम इसको हम कुकर में डाल देंगे, गैस ऑफ कर देंगे। और कुकर में डालने के बाद हम साथ में ढक्कन लगा देंगे ताकि इसकी जो खुशबू है और इसका फ्लेवर है इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। इसको पाँच मिनट ऐसे ही रहने देंगे। तो फ्रेंड्स, रेडी है बथुए की टेस्टी एंड हेल्दी दाल। तो इसको मैं सर्व करूँगी एक बाउल में गर्मा गर्म। इसको आप सर्व करिएगा, बहुत ही टेस्टी दाल बनी है। और फ्रेंड्स वाह, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। और ऊपर से डालूँगी मैं देसी घी। और इसको आप चावल से, रोटी से खाइए और खिलाइए। और हेल्दी दाल बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स, इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो झटपट बनाइए बथुए की दाल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।